ओके गाइज, हमारा बोल्ट तैयार हो गया है। अब हम काम करने जा रहे हैं nut के ऊपर, ठीक है। हमारे पास दो नट्स हैं अभी, ठीक है। एक है हमारे पास सिंपल nut और एक हमारे पास Lock Nut, ठीक है। तो बनाऊंगा एक, उसको सेव कॉपी करूंगा, उसकी जो ये हाइट है मेरे पास या इसकी थिकनेस जो है वो टेन से सिक्स कर दूंगा दूसरे पार्ट में, ठीक है। तो अभी हम शुरू करते हैं हमारा nut, ठीक है। प्लेन सेलेक्ट कर लिया पहले मैंने, प्रोजेक्ट ज्योमेट्री में जाके centre point, X axis, Y axis, ठीक है। अब स्टार्ट करना तो पॉलीगन लेंगे हम, पॉलीगन में जाके यहाँ पे साइड सिक्स चाहिए मुझे क्योंकि मैं nut बना रहा हूँ, ठीक है। नक्स nut में जनरली आपकी साइड सिक्स ही होती हैं, रेयर होगा कि वो फाइव हो या फोर हो, हम सिक्स लेके चलेंगे। इसमें दो ऑप्शन हैं कि आपको इंस्क्राइब चाहिए या सर्कमस्क्राइब चाहिए, ठीक है। तो मैं इंस्क्राइब्ड ही बना रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ सेंटर में क्लिक किया, किसी एक साइड पे क्लिक कर सकता हूँ, क्लिक कर लिया, ठीक है, डन किया। अब इसमें हम चेक कर रहे हैं, इसने हमें साइज़ दे रखा है, ठीक है। तो डाया टेन है तो टेन से ज़्यादा होना चाहिए मेरा सरफेस ये वाला। अब हम अगर चेक करते हैं तो हमारे पास जो बेसिकली वैसे साइज़ था, तो हम जो स्पेस कवर कर रहे हैं वो हमारे पास आर ट्वेल्व का था, अगर आपको याद हो हमने दिया था कैप के अंदर। तो इसका मतलब यह है कि जो इसकी आउटर एजेस हैं वो हमारे ट्वेल्व के अंदर अंदर आनी चाहिए ताकि वो वहाँ पे फिटिंग हो सके उसकी, ठीक है। आर ट्वेल्व था मतलब डाया ट्वेंटी फोर, तो इसने आर ट्वेल्व नहीं लेना अब आपने, यहाँ पे टेन का हमारा सेंटर डाया होगा, ठीक है। ये सेंटर डाया जो है मेरे पास वो टेन का होना चाहिए, तो इसको पहले टेन डायमेंशन देते हैं। टेन मेरा रेडियस था, डाया है, ठीक है, रेडियस नहीं है। ये कर लिया मैंने। अब जो बाहर का है मुझे इसको मैं ज़्यादा रख सकता हूँ, बट ट्वेंटी फोर से कम रखना है मुझे, ठीक है। डाया ट्वेंटी फोर से कम रखना है मेरा, वो चल जाएगा मेरे पास, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम इसका, अब इसकी डायमेंशन लेंगे, इस आउटर एजिस का लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे सेवनटीन दिखा रहा है तो सेवनटीन लेते हैं हम, इसको ले लेते हैं, सपोज करो फोर्टीन, कि टू टू एम का गैप हम ले सकते हैं, या हम इसको फिफ्टीन कर देते हैं, ठीक है। ये आप अपने आप लोगे, आपको जितना सूटेबल लगता है, ठीक है, या जो आपके पास अवेलेबल होगा। अगर मुझे एम टेन के कहीं पर बोल्ट लगाने हैं तो nut मार्केट में जो अवेलेबल है मैं वहाँ से वो पिक करूँगा, रादर देन कि मैं एक अलग से बना के मशीनिंग करवाऊंगा अपने लिए स्पेशल, तो महंगी पड़ेगी वो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो पॉसिबल अवेलेबल मेरे पास होगा हम उसे पिक कर लेंगे। अगर ये फिफ्टीन नहीं है, फिफ्टीन की जगह ट्वेल्व है, जो मुझे अवेलेबल मार्केट में मिल रहा है फिलहाल वो पिक करके यूज़ कर लूँगा। अगर मुझे लगता है कि उससे वो स्ट्रेंथ नहीं आ रही है या लॉकिंग नहीं कर रहा है या उसका काम जो मुझे चाहिए वो नहीं हो रहा, तो उस केस में हम चेंज कर लेंगे, ठीक है। फिलहाल फिफ्टीन लेके चल रहे हूँ, इसको आप नाइनटीन भी ले सकते हो, चॉइस आपकी है, बहुत बड़ा हो जाता है। सेफ नाइनटीन रहेगा आपका या सेवनटीन रहेगा आपका, जैसे आपको सूट करता है आप एटीन भी कर सकते हो, ठीक है। अभी एटीन लेके चल रहा हूँ, फिनिश स्केच किया मैंने, ठीक है। अब एक्सट्रूड करना मुझे सिर्फ उस सरफेस को जिस पे मैंने काम करना है, ठीक है।
इतना ही चाहिए तो इतना लूँगा, ठीक। टेन एम चाहिए मुझे, मेरे पास दो पार्ट्स है ना, पार्ट सिक्स एंड पार्ट सेवन, ठीक है। Nut एंड Lock nut, तो पहले nut बना रहा हूँ, टेन एम ले लेता हूँ, ये टेन एम लिया, ओके किया इसको मैंने। अब इसके कहते हैं, अगर आप इसको इस तरीके से बनाओगे तो आपको अलग से एक सर्कल बनाकर इसको आप, जैसे आपने बोल्ट में किया था, हम इसकी कॉर्नर एजेस ख़त्म कर देंगे, ठीक है। वो करना चाहो तो वो कर लो। दूसरा ऑप्शन है स्केच में जा, आपने बना लिया इसको, बनाने के बाद जब एक्सट्रूजन कर रहे हैं तो एक्सट्रूजन में आप इसको सिमेट्रिक रख लो, उससे क्या हमारे पास एक ईजी हो जाएगा, हम एक साइड बना के उसे मिरर कर सकते हैं। तो अभी जाता हूँ दोबारा से इस सरफेस के ऊपर, न्यू स्केच ले रहा हूँ, प्रोजेक्ट ज्योमेट्री में centre point, X axis, Y axis, अब सर्कल पिक कर रहा हूँ, इस सर्कल को इस एज तक, ठीक है। इसमें डायमेंशन दे देना आप, ठीक है। ओके कर रहा हूँ, ओके करने के बाद वही आपका यूज़ कर रहा हूँ एक्सट्रूड मेथड, ठीक। सर्कल आपको सेलेक्ट किया मैंने, अब मैं इसको कट नहीं कर रहा हूँ, इंटरसेक्ट कर रहा हूँ एंगल सिक्सटी पे, ठीक है। ओके किया, ये बन गया मेरा। ये बनने के बाद इसी पार्ट को मैं जाके कर सकता हूँ मिरर, ठीक है। आपको बताया था कि मिरर करने के लिए मुझे एक प्लेन चाहिए होता है, ठीक है। तो मिरर में गया हूँ, तो कह रहा है जो आपने ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया है वो पैटर्न नहीं हो सकता, ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ मुझे ये वाला फीचर करना था, मिरर में जाता हूँ, फीचर में सेलेक्ट कर रहा हूँ ये वाला, पर वो कह रहा है आपका पूरा ऑब्जेक्ट ही बन गया, तो इसको छोड़ो, हम उस तरीके से कर लेते हैं, हम बैक साइड इसकी यूज़ कर लेते हैं, उस पर हम बैक साइड पर जाके ऑप्शन को यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और अच्छा, वो आप यूज़ कर सकते हो इन केस कि अगर आपने यहाँ से कोई टूल डायरेक्ट कमांड सेलेक्ट की है तो आपने उसे यूज़ किया तो उसे मिरर कर लोगे आप। अगर आप ऐसे बना के करोगे तो शायद उसमें कोई दिक्कत आ रही हो, वो चेक कर लेंगे, आपको क्लियर करा दूंगा नो डाउट, ठीक है। तो अभी मैं इस साइड को ले रहा हूँ, यहाँ पे न्यू स्केच स्टार्ट किया मैंने, प्रोजेक्ट ज्योमेट्री में centre point, X axis, Y axis select कर ली मैंने, सेलेक्ट किया डायमेंशन टूल, स्मार्ट डायमेंशन, ये स्मार्ट डायमेंशन है मेरी, बाकी अलग डायमेंशन यहाँ पर है, ठीक है। ये करने के बाद फिनिश स्केच, दोबारा से एक्सट्रूड टूल पिक किया, इस सर्कल को पिक किया मैंने, ठीक है, इंटरसेक्ट करके सिक्सटी डिग्री पे ओके कर दिया, ठीक है। तो मेरे पास मेरा कंपोनेंट रेडी हो गया, ठीक है। अगर हम चेक करना हो जिस तरीके से आपके पास ड्राइंग आ रही है तो ड्राइंग के हिसाब से आप चेक करोगे तो आपके पास इस तरीके से भी आ जाएगा, ठीक है।
अगर आपने ड्राइंग से देखना हो तो आपका मैचिंग कर रहा है, ठीक है। ये होगा मेरा एक पार्ट, ठीक है। तो इसे मैं करता हूँ सेव, ये मेरा हो गया nut, ठीक है। तो nut के नाम से मैंने सेव कर लिया, ठीक है। अब मैं जाऊँगा फाइल में जाके सेव एज, इसको कर दूँगा Lock nut, सेव किया। अब जब सेव कर रहा हूँ, इसमें जो मैंने एक्सट्रूजन यहाँ पे की थी वो टेन एम की थी, उसे कर दूंगा सिक्स मिलीमीटर की। तो ये मेरा पार्ट ये भी रेडी हो गया, ठीक है। अब एक चीज़ ख्याल रखना, मैंने उसको nut को अगर मैं करता तो मुझे बेनिफिट ये होता था, नट के अंदर मैं थ्रेडिंग करके करता तो मेरा एक बारी में स्टेप हो जाता। अब मैंने क्या किया, पहले उसमें nut बना के विदाउट थ्रेडिंग कर दिया। अब Lock nut और nut दोनों में मुझे अलग अलग थ्रेडिंग करनी पड़ेगी। तो थ्रेडिंग करने का रास्ता आपका वही है, सेम वे आपका, ठीक है। हम क्या करेंगे, स्केच मोड लेंगे, हम यहाँ से प्लेन सेलेक्ट करेंगे जो उसके बीच में से कट कर रहा हूँ, ठीक। आपने ये प्लेन पर काम करना है, आप इस प्लेन को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आपने दूसरे प्लेन पे काम करना है, दूसरा प्लेन सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ से हम wire frame with hidden edges select कर लेंगे। हमारे पास एजेस आ गई जहाँ से हमें कट करना है। अब जिस तरफ आपका मटेरियल होगा आपने उस तरफ कटिंग करनी है, ठीक है। प्रोजेक्ट ज्योमेट्री में जा रहा हूँ, इस एक्सिस को सिलेक्ट कर रहा हूँ, सेंटर एक्सिस, उसके अलावा मेरा वाई एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस सेलेक्ट कर ली मैंने, ठीक है। तो क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं एक ट्रायंगल बनाऊंगा। जिस तरफ मेरा मटेरियल होगा मुझे ट्रायंगल उस तरफ बनानी है, ठीक है। मैट्रिक थ्रेड बना रहा हूँ क्योंकि एम टेन का था इसके अंदर, तो याद रखना कि आपका जो थ्रेड है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो आप चाहे तो डायमेंशन दे सकते हो, सिक्सटी डिग्री बता सकते हो। पीछे हमने वन पॉइंट फाइव ली थी तो यहाँ वन पॉइंट फाइव ही रख रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें जो मेरी लाइन है वो सेंटर से ली है, वो टेढ़ी आ रही है, तो क्या करूँगा उसके लिए मैं, मेरे पास यहाँ पे वर्टिकल टूल है वो पिक करूँगा मैं। वर्टिकल टूल इसलिए पिक कर रहा हूँ, एक सेकेंड, यहाँ पे मुझे हॉरिजॉन्टल टूल पिक करना था, हॉरिजॉन्टल टूल पिक करूँगा, हॉरिजॉन्टल कर लिया मैंने, ठीक है। हॉरिजॉन्टल करने से आपका पीस जो है वो सिमेट्रिक हो जाएगा। अब ये मेरे पास बन गया, पर मुझे चाहिए इस लाइन के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर चाहिए मुझे, तो क्या करूँगा, यहाँ पर एक हल्की सी लाइन लगा दूंगा, ठीक। अब इस पूरे पार्ट को मैं मूव कर लूँगा, इसका बेस पॉइंट यहाँ से ले लूँगा। अब इसको ख्याल रखना कि आपका मटेरियल इस तरफ कट करना है, तो इसलिए मैं इसकी डायरेक्शन इस तरफ रख रहा हूँ प्रोफाइल की अपने, ठीक है। इसको आपने फिलेट देना है तो आप फिलेट पॉइंट टू का दे दीजिए, ठीक है, इस सरफेस की तरफ।
ओके कर रहा हूँ, बाहर आ गया। बाहर आने के बाद मैं पिक कर रहा हूँ कॉयल। कॉयल पिक करते प्रोफाइल को पिक कर रहा है, जो मैंने प्रोफाइल बनाया है उसे पिक कर रहा है वो, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि ये चाहिए मुझे, और यहाँ पर मेरे पूछ रहा है पिच और हाइट क्या है। एक्सिस में पिक कर लूँगा, एक्सिस मेरी सेंटर एक्सिस ही हो जाएगी। अब वो इस तरफ आ रहा है तो मुझे ऑपोजिट साइड में करना है, ठीक है। तो मैं ऑपोजिट साइड यहाँ से इसको फ्लिप कर दूंगा, ठीक है। मटेरियल कट करना है तो कट कमांड सेलेक्ट हो गई। यहाँ 24.5 है, अगर मैं कहता हूँ मुझे 6 करना है तो 6 करूँगा, पर वो अंदर रह जाएगा क्योंकि मेरा 1.5 पिच है, उसके बाद वो डिस्टेंस है, तो हम ज़्यादा रख लेते हैं, कोई इशू नहीं, हमें थ्रू आउट ही चाहिए बेसिकली, ठीक है। ओके कर रहा हूँ। ओके करने के बाद जब इसे हम शेडेड कर रहे हैं तो इसके अंदर हमारे पास दिखा रहा है कि ये कटिंग हो गई है, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपका Lock Nut तैयार हो गया। इसको सेव कर लेते हैं और हम खोल लेते हैं हमारा दूसरा पार्ट जो कि nut है, ठीक है। अब nut खोला, nut के अंदर वही करूँगा काम मैं। फिर से हम जाएंगे, पहले प्लेन सेलेक्ट करेंगे। प्लेन सेलेक्ट करके काम करना ईजी हो जाएगा क्योंकि मेरा प्लेन सेलेक्ट होगा, उस पर काम कर सकता हूँ मैं, ठीक है। प्लेन लिया, स्केच कमांड पर आया। अब देख लेना कि अगर आपको ऐसे सूट करता है तो ऐसे कर लेना, वरना आप इसकी डायमेंशन, इसका जो व्यू है उसे आप चेंज कर सकते हो जैसे आपको सूट करता है स्केच करने के लिए, ठीक है। प्रोजेक्ट ज्योमेट्री में जा रहा हूँ, सेंटर एक्सिस, जेड एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक है। अलग प्लेन से अलग चीज़ बनेगी आपकी, तो उस हिसाब से आप सेलेक्ट कर लेना। और इसके अलावा मुझे ये होल का जो आपका पाथ है, लाइन है, वो भी सेलेक्ट करनी पड़ेगी कि यहाँ इसके, इसके बाहर सॉलिड है, इससे अंदर होल होएगी, ठीक है। तो अब लाइन कमांड पिक कर रहा हूँ, इसके रेफरेंस यहाँ से ले रहा हूँ। चाहे पहले आप यहाँ पे एक लाइन लगा सकते हो ऐसे, ठीक है, वो आपकी इंडिपेंडेंट लाइन रहेगी आपके पास। उसके बाद उसके रेफरेंस से आप एक ट्रायंगल बना सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो कोशिश करना मिड पॉइंट के पास से बनाओ तो आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। उसके बाद आप डायमेंशन दे देना स्मार्ट डायमेंशन से। ये आपकी पिच 1.5 की है तो 1.5 का ही बनाना है आपने। यहाँ से आप लाइन लगाओ इसके मिड पॉइंट पर, उसके बाद आप इसका हॉरिजॉन्टल पिक करना है आपने। मैंने वर्टिकल पिक कर लिया था, हॉरिजॉन्टल पिक कर रहा हूँ, यहाँ बन गया मेरे पास। आपको लग रहा है कि वो ज़्यादा बड़ा छोटा कुछ लग रहा है साइज़ उसका, तो उसके लिए आप इसको इक्वल कर सकते हो या इसके आप डायमेंशनिंग कर सकते हो। डायमेंशनिंग आप ऐसे कर सकते हो कि इसको यहाँ पर दे दिया आपने, आपको ऐसे नहीं चाहिए तो आप इसको एज टू एज पिक कर सकते हो। पहले पर आपको पुरानी डायमेंशन इसकी डिलीट करनी पड़ेगी ताकि वो क्लैश ना करे या उसमें क्लैश ना आए आपका, ठीक है।
जैसे यहाँ पर आ रहा है, मैं कह रहा हूँ नहीं मुझे 1.5 का ही चाहिए, तो छोटा हो जाएगा, ठीक है। बट वो मिड पॉइंट से अब हट गया आपका, तो आप इसको मिड पॉइंट के लिए दोबारा से मिड पॉइंट तक लाइन लगाओ और उसके बाद आप इसे हॉरिजॉन्टल कर लो, ठीक। करने के बाद आप इस लाइन को डिलीट कर सकते हो, इस डायमेंशन को डिलीट कर सकते हो, क्योंकि अब आपने फिलेट देना है। फिलेट देने से क्या होता है आपका, अगर आप पहले डायमेंशन दोगे तो आपका ठीक बन जाता है, बाद में दिक्कत नहीं आती आपको। ओके किया मैंने। अभी इसमें स्केच में दोबारा जाके इसको हमने मूव करना है, इस एज पर लगाना है, ठीक है, ताकि हमें ज़्यादा ज़्यादा हवा में ना घूमे हमारा पीस, ठीक है। आप यहाँ से करोगे यहाँ से भी हो जाएगा, इसमें इशू कोई नहीं है, बट कोशिश करो कि साथ में टच कर लो वहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर कर लिया। अब मैं दोबारा से कॉयल पिक कर रहा हूँ। कॉयल पिक करते प्रोफाइल से उन्हें पिक कर लिया है। सिलेक्ट एक्सिस कह रहा है, एक्सिस सेलेक्ट करनी है तो सेंटर एक्सिस सेलेक्ट कर लिया मैंने। वो कह रहा है इस तरफ अंदर की तरफ जाएगा आपका जो मटेरियल कटिंग करेगा आपका, ठीक है। कट टूल है राइट डायरेक्शन में, ठीक है। ओके कर दिया मैंने, तो मेरे पास ये भी कटिंग हो गई है। और इसको शेडेड विद एजेस कर लो या फिर आप शेडेड कर सकते हो आप, ठीक है। चॉइस आपकी कि आपने कैसे करना है। शॉर्ट शेडेड विद एजेस आ गया आपके पास, ठीक है। अगर आपने चेक करना हो तो ये आपकी शेप से, ठीक है। और अगर आपने थ्रेडेड चेक करना हो, थ्रेडेड कैसे दिखेगा आपका, तो आप विद हिडन एजेस भी कर सकते हो, किस तरीके से आपके अंदर थ्रेड चल रहे हैं, ठीक है। ये आपके पास ऑप्शंस हैं, मल्टीपल ऑप्शंस आपके पास। तो इससे हमारे जितने सारे पार्ट्स हैं वो सारे सारे कंप्लीट हो गए हैं, ठीक। तो गाइज अब हम इसके बाद शुरू करेंगे असेंबली, ठीक है। उसके बाद हमारा Plummer Block कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम कोई और असेंबली पकड़ेंगे और इसके अलावा आपको जो कमांड्स हैं, कमांड्स के लिए भी अलग से मैं वीडियोस बना के ट्यूटोरियल्स वो अपलोड कर दूंगा, ठीक है। कोई डाउट होता है, कोई दिक्कत होती है, आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मेरा नंबर है seven six nine six three six three six six zero, ठीक है। Okay guys, good luck.